कुछ खास जैसा वो नहीं आ रहा मेरे को, प्रीमियम के अंदर स्पाइक मिल जाए ऐसा कुछ लग नहीं रहा। ऊपर जाओ ऊपर जाओ, पहले ओटीएम को पकड़ के निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि ओटीएम का जो प्रीमियम है वो नहीं दे रहा है कुछ। इधर कितना आया, 24, ओके यहाँ पर भी अपना आ चुका है कुछ उन्नीस बीस हज़ार के आसपास। पैंतीस अस्सी, छत्तीस बीस, बीस हज़ार। ओके यहाँ पर time to exit the trade, इसको अपन एग्जिट करते हैं। पचास हज़ार अपना इधर बन चुका है। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों लाइव Scalping सीरीज़ का एक और वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूँ। मैं डेली बेसिस पर ट्रेड करता हूँ, कंसिस्टेंटली ट्रेड करता हूँ। मेरी ट्रेड रिकॉर्ड, ट्रेड हिस्ट्री आप डेली देखते हो और Sensibull पर तो आपको ऑलरेडी मिल जाता है। बाकी dhan पर जो मैं ट्रेड करता हूँ उसका लिंक आपको डे टू डे बेसिस पर मिल जाता है। बाकी मंथ एंड में क्या रहेगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो आज निफ्टी का एक्सपायरी है और निफ्टी का एक्सपायरी मैंने किस तरीके से ट्रेड किया, पूरा वीडियो एंड तक देखो, आपको समझ में आ जाएगा। बाकी जो लोग मेरी प्राइवेट COMMUNITY ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। मार्केट के अंदर जिस टाइप जितनी भी अपडेट्स होती हैं, जो कोई भी इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकडाउन ब्रेकआउट होता है, हर एक चीज़ मैं वहाँ पर टाइम टू टाइम अपडेट कर देता हूँ। आप मेरी पर्सनल वॉच लिस्ट में आपके साथ शेयर कर देता हूँ, जो कि आपको मार्केट में काफ़ी हेल्प कर सकता है। रिमेंबर, किसी भी टाइप की क्वालिटी एडवाइजरी वहाँ पर नहीं दी जाती है, तो ये सोच के बिल्कुल भी ज्वाइन मत करना। बाकी जिन लोगों को सीखना है लिंक दिया है, ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी पूरा वीडियो एंड तक देखो और वीडियो चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं डेली ट्रेड कर रहा हूँ, डेली ट्रेड्स अपनी Scalping की जो वीडियोज़ हैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ। तो आ, अगर आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करोगे, शेयर करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मेरे मेरे लिए और ईजी रहेगा, मेरे को और मोटिवेशन मिलेगा कि मैं ऐसी ये चीज़ें आपके साथ डेली बेसिस पर शेयर करता हूँ। क्योंकि everyone in the media सब ज्ञान ज्ञान दिए जाते हैं, आपको बोले जाएंगे ऐसा वैसा, लेकिन करके दिखाने वालों में से आपको बहुत कम लोग मिलेंगे और करता भी बहुत कम लोग हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ये चीज़ वैल्यूएबल है और हर किसी का अपना पर्सनल ट्रेडिंग स्टाइल होता है, कोई भी अपना पर्सनल ट्रेडिंग स्टाइल को रिवील नहीं करता। बट समहाउ Scalping एक ऐसा है कि जो कॉमन ट्रेडिंग स्टाइल है, बट Scalping में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो है आपकी माइंडसेट आप कैसे बिल्डअप करते हो, ठीक है। तो अपने माइंडसेट और दूसरे के माइंडसेट में बीच में आपको कंपैरिजन करना पड़ता है कि यार ये क्या सोचता है, मैं क्या सोचता हूँ, मेरी कहाँ पर गलतियाँ आ रही हैं और ये क्या चीज़ ठीक कर रहा है, ये क्या चीज़ गलत गलत कर रहा है। तो वही चीज़ सीखने वाली होती है और उसी से ही आदमी एक्सपीरियंस गेन करता है। तो पूरा वीडियो एंड तक देखो। सो, दोस्तों मार्केट की ओपनिंग हो चुकी है और जस्ट ओपन अभी जो हुआ है अपना फ्लैट फ्लैट पॉजिटिव पॉजिटिव सब पॉजिटिव है भाई। विक्स हमारा टूट टूट के चौदह पार विक्स, मुझे मुझे इस विक्स को यहाँ पर देखना ही नहीं है। मैं चौदह जैसे जैसे नीचे आ रहा है ना, वैसे वैसे हमारे लिए इससे समस्याएं क्रिएट होती जा रही हैं एक ऑप्शन बाय के लिए। तो विक्स इज़ रियली ये दिक्कत देगा विक्स ना, नीचे नहीं आना चाहिए। मतलब विक्स का रेंज है ना चौदह से सोलह के बीच में रहे तो अच्छे खासे प्रीमियम अच्छे खासे मूव करते हैं, स्पाइक स्पाइक आ जाता है, है नहीं। ये विक्स यहाँ से पूरा टूट टाट के नीचे आ गया सारा का सारा, नहीं क्या है तो विक्स ऐसे नहीं आना चाहिए, मतलब आना तो चाहिए, स्टेबिलिटी मार्केट को चाहिए, इन्वेस्टर के लिए बढ़िया है, बट एक ट्रेडर के लिए विक्स का बात चौ-, चौदह पंद्रह सोलह के बीच में रहना ही ठीक है, है ना। उसका रीज़न है कि प्रीमियम सब आपको मिलेंगे नहीं, प्रीमियम मूवमेंट के देंगे नहीं, कुछ होगा है नहीं प्रीमियम्स के अंदर, तो देखना पड़ेगा क्या है, क्योंकि जो बहुत बेकार जोन होता है विक्स दस बारह तेरह का ना, अभी भी चलो चौदह है ठीक है, अभी रेंज है। अभी मैं आपको यहाँ पर रेंज ड्रॉ करता हूँ, ये रही रेंज ये, और इस रेंज के ऊपर ही है मार्केट। तो all time high I think fresh all time high इसने टच किया है। इसको अगर मैं, अ, डेली टाइम फ्रेम में देखूँगा तो जब भी ऑल टाइम हाई टच करता है तो एक सेलिंग प्रेशर कहीं ना कहीं से आता ही है। नया ऑल टाइम हाई इसने टच कर दिया वापस से, तो जो क्रैश हुआ था, क्रैश तो सारा वाइप आउट हो गया, सारा क्रैश में जितनों ने बेचा वो बेवकूफ़ थे, मैं है ना। यहाँ पर तो स्मार्ट ट्रेडर ही होता है जो इतना दस परसेंट का क्रैश मिल रहा है आपको बुल मार्केट में, भैया भरो ना यार, अब तो सब बेचने पर चले हो, है ना। वही करता है जो नया नया बंदा होता है ना, उसको पता नहीं होता है कि यार क्या है, करेक्शंस क्या होते हैं, करेक्शंस रिक्वायर्ड होते हैं भाई। जब तक तो कोई स्पेसिफिक मेजर कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा मार्केट में, मार्केट स्टेबल रहेगा। मार्केट ने जानी है, तेईस हज़ार कुछ का लेवल है, तो इलेक्शन से पहले इलेक्शन के दिन क्रैश आपको देखने को मिला, इलेक्शन के दिन बहुत बड़ा फॉल देखने को मिला, और यही सपोर्ट एरिया था किसने टेस्ट किया, है ना। इक्कीस हज़ार, तेईस हज़ार, अ, दो सौ पचास या तेईस हज़ार तीन सौ से ऑलमोस्ट आपका बहुत अच्छा दस परसेंट, नौ, साढ़े नौ, साढ़े आठ, नौ, दस, दस परसेंट के आसपास का फॉल दिखा है। तो ये हेल्दी करेक्शन होता है। वही हेल्दी करेक्शन देखिए मार्केट भी ऊपर जा चुका है। रेंज इसने बनाई थी तीन दिन एक, एक रेंज में रहा, आज ये ब्रेकआउट इसने दे दिया, मीन्स अब आज ये ब्रेकआउट भी नहीं दिया है, हेल्दी कैंडल है नहीं, बट इसने नया fresh all time high touch कर दिया। तो यहाँ पर थोड़ा सा संभल के करना पड़ेगा, थोड़ा दोनों साइड हमको मूवमेंट मिल सकती है, लेकिन नीचे को जो मूवमेंट आएगी बहुत फास्ट आएगी, ऊपर को फास्ट मूवमेंट नहीं आएगा, नीचे को बहुत फास्ट मूवमेंट आएगा। तो फास्ट मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन डाउन साइड ही है और स्लो मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन अप साइड ही है। सपोर्ट के आसपास सपोर्ट के रिस्पेक्ट करेगा मार्केट, है नहीं। तो देखते हैं, रेंज बाउंड नहीं रहना चाहिए बस। दोस्तों अभी देखते हैं यहाँ पे डाउन साइड तो मूव दिखा रहा है, मीन्स नीचे को आ रहा है, बट पुट के प्रीमियम अभी मेरे को बढ़ते हुए नहीं दिख रहे हैं, है ना। पुट के प्रीमियम देखना पड़ेगा एक बार। वैसे गैप बहुत है ऊपर पुट के प्रीमियम्स में, कॉल के तो टूट गए, कॉल का कुछ खास गैप बीस का था कल, यहाँ से बीस से चौबीस गया, चौबीस से चालीस के आसपास ने ओपनिंग दिखाई है, और कॉल के प्रीमियम मेल्ट होते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे, है नहीं। पुट के प्रीमियम देखने पड़ेंगे क्या करता है, प्रीमियम्स को ही ऑब्जर्व करना पड़ता है, पूरे गेम प्रीमियम्स का ही है। और एफ निफ्टी ऊपर जा रहा है, बैंक निफ्टी नीचे आ रहा है, सेंसेक्स नीचे आ रहा है। सेंसेक्स में भी अगर मिल गया ना कोई ट्रेड इधर तो सेंसेक्स भी पकड़ने की कोशिश करेंगे। तो सेंसेक्स, सेंसेक्स में क्या है ड्राइंग, सेंसेक्स की सारी ड्राइंग पहले उड़ाता हूँ मैं, क्या दिख रही है पुरानी ड्राइंग्स, ठीक है, तो ये रहा सेंसेक्स, ये भी रेंज में ही बैठा हुआ है, नीचे गैप ऐसे सब में है, देखते हैं गैप फिल करते हैं नहीं करते हैं। गाइस देख रहे हो प्रॉब्लम क्या होता है ना, ये होता है, ये जो विक्स कूल ऑफ हो रहा है आपका, हल्का प्राइस नीचे आ रहा है, ये इतनी देर से कैंडल बैठी थी, अब जाके कैंडल ने कुछ मूवमेंट यहाँ पर दिखाई है। तो अब अपन एंट्री भी करें तो क्या सोच समझ के करें, क्या देख के करें, तो अपन देखते हैं कुछ अगर अपने को एंट्री मिलता है फिफ्टी एट फिफ्टी फाइव, अब इसने कैंडल ने सीधा पिचहत्तर मार दिया पचास से, और इतनी देर से बैठा है, ये देख रहे हो इतनी देर से बैठा है यहाँ पे, ये प्राइस यहाँ से यहाँ आके कैंडल ही नहीं, लास्ट की एक कैंडल में क्या हो गया कि ऐसा इसने स्पाइक मार दिया, अब कहाँ जाएगा बंदा, कुछ है ही नहीं, नथिंग। अब देखना पड़ेगा कुछ अगर बनता है एंट्री, कुछ होता है ये। अब यही स्पाइक, यही दिक्कत है, एक स्पाइक मारेगा नीचे आ जाएगा तुरंत, प्रीमियम मेल्ट हो जाते हैं। यही होता है विक्स का, विक्स का प्रॉब्लम यही है। अब कोई भी लेके बैठ गया, जितने घुसे यहाँ पर सब खत्म हो गया। फाइनली गाइस अब जाके नाइन ई एम ए के नीचे कुछ प्राइस आया हुआ है, क्लोजिंग दी है, प्रीमियम भी निकले हुए हैं। तो अपन ट्राई करूँगा कि मैं इसमें कुछ ऐड ऑन करूँ, कुछ पोजीशन भरूँ। मेरे वैसे ऑर्डर्स यहाँ थे बट नहीं लगा तो ऊपर प्रीमियम सीधा चला गया। कुछ नए ऑर्डर्स अपने को पंचअप यहाँ पर करने पड़ेंगे, स्ट्राइक प्राइस चूज़ करनी पड़ेगी। लेट्स सी, पचास से अस्सी के आसपास गया हुआ प्रीमियम, और तीन सौ पचास के पुट ऑप्शन को देखते हैं, चार सौ है, तीन सौ पचास को देख लेते हैं क्या करता है तीन सौ पचास का put option. So let's see. Right guys, यहाँ पर कुछ ऑर्डर्स अपने लगे हुए हैं, देखते हैं क्या होता है। चौदह पंद्रह हज़ार रुपये बन रहा है। मेरा कर्सर कहाँ गया, ठीक है पकड़ते हैं इसको, सौ पंद्रह सोलह इक्कीस हज़ार के आसपास बनना है, चौबीस छब्बीस तेईस, ठीक है रिजेक्शंस मिलनी चाहिए तो बढ़िया हो जाएगा। और आई थिंक ज़ीरोधा में मेरे ऑर्डर लगे हुए हैं, तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस उनतीस तीस हज़ार के आसपास यहाँ पे दे रहा है, यहाँ पे बाईस पच्चीस हज़ार रुपये दे रहा है, ठीक है सत्ताईस उनतीस तीस, इधर मेरा इकतीस बत्तीस चौंतीस, ठीक है फर्स्ट रिजेक्शन हमको मिला थर्टी थ्री। देखते हैं क्या करता है, क्या प्रीमियम नीचे आता है, thirty nine forty seventy five, चार हज़ार पाँच हज़ार इधर बनना है, पंद्रह सोलह हज़ार इधर बनना है। तो प्रीमियम अपना थोड़ा सा ये आउट ऑफ द मनी उन्नीस हज़ार बीस हज़ार तेरह हज़ार सोलह हज़ार फिर से आ गया है, ठीक है अठारह उन्नीस बीस। रिजेक्शन देता है तो बढ़िया है, नाइन ई एम के नीचे नहीं आना चाहिए। फर्स्ट टाइम रिजेक्शन मिलेगा तो अपने को कुछ ना कुछ मिल जाएगा। फोर्टी टू जीरो था मेरे को आउट ऑफ द मनी ज़्यादा लगता है। अब देखो सत्ताईस छब्बीस सत्ताईस हज़ार इधर बनना है, तीस हज़ार बत्तीस तैंतीस बढ़िया। यहाँ पर thirty five thirty three thousand इधर ही बनना है, सो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी फोर सेंसेक्स बीस तो रिजेक्शंस नहीं मिल रहा, मतलब रुक रहा है प्रीमियम, तो अपने को यहाँ पे इसको स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा ऐसा लग रहा है मेरे को। स्क्वायर ऑफ कर देते हैं पहले सेवन थाउजेंड, इधर सिक्स थ्री थाउजेंड, चौदह हज़ार। एक बड़ी सी जो कैंडल आती है ना, ये बड़ा दिमाग ख़राब कर दी है क्योंकि ये रुकती नहीं है। इधर तो मैंने इसको स्क्वायर ऑफ कर दिया है, बट इधर मेरा थर्टी सेवन थर्टी सिक्स पर चल रहा है, चार पॉइंट नीचे पाँच पॉइंट नीचे आ चुका है। तो देखते हैं इसको क्या करता है। ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर उन्नीस बीस हज़ार यहाँ पे भी लॉस चल रहा है। तो अपना फर्स्ट ट्रेड थोड़ा सा मुझे लग रहा है गड़बड़ है, तो अपन इसको अगर स्क्वायर ऑफ करें तो what it will do, thirty eight thirty nine, ठीक है, सात नौ आठ नौ हज़ार, ठीक है, इतना तो मैं क्लियर कर सकता हूँ, लेकिन मेरे को थोड़ा सा ना इसमें कन्विक्शन नहीं आ रहा है। बड़ी कैंडल बनी हुई है, अगर ये बड़ी कैंडल के बाद ये प्रीमियम पूरा नीचे आता है, ट्रैप करता है, तब अपना इधर ठीक हो जाएगा, कुछ आ जाएगा प्रॉफिट में, कॉस्ट टू कॉस्ट आ जाएगा। इधर तो अपन सात आठ हज़ार कुछ तो बुकिंग किए ही हैं, ठीक है। सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री यहाँ पे भी चल रहा है। बड़ी कैंडल आएगा, इस अपना काम है, इसको स्क्वायर ऑफ कर देना। फोर्टी थाउजेंड गलत दे रहा है। तो इधर भी अपने कुछ ऑर्डर लगे हुए हैं, देखते हैं क्या है। नीचे आना चाहिए जहाँ तक है। ट्वेंटी थ्री थाउजेंड ट्वेंटी सेवन इधर तो बन रहा है वैसे, तो यहाँ ऊपर गया है थोड़ा। थर्टी थ्री थर्टी फाइव पर चौदह पंद्रह हज़ार के आसपास यहाँ आ चुका है, और यहाँ हमारा चालीस हज़ार के आसपास बनना है। थर्टी सेवन फिफ्टी वन, इधर कितना आया ट्वेंटी फोर, ओके यहाँ पर भी अपना आ चुका है कुछ उन्नीस बीस हज़ार के आसपास। पैंतीस अस्सी छत्तीस बीस बीस हज़ार, ओके। यहाँ पर time to exit the trade, इसको अपन एग्जिट करते हैं। पचास हज़ार अपना इधर बन चुका है। तो market forty seven forty six fifty six, इधर कितना है thirty nine forty fifty four fifty seven, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत अच्छा स्पाइक है। Sixty three, okay, sixty five thirty seven, इधर कितना बनना है सिक्सटी थाउजेंड, इधर thirty nine forty six thirty seven forty six forty eight forty eight, इधर सिक्सटी टू, तो एग्जिट, इधर thirty two thirty six exit, okay. दोनों साइड अपना एग्जिट हो चुका है। और इधर कुछ एवरेज लगे थे, इधर कुछ वो लगे थे, तो अपना यहाँ पर नाइन ई के ऊपर क्लोजिंग आ चुकी है, तो इसलिए अपन ने इसको एग्जिट कर दिया टाइम से।
ठीक है। तो अपना ऑलमोस्ट इधर जो प्रॉफिट हो चुका है फिफ्टी एट थाउजेंड, इधर जो अपना होगा ट्वेंटी थाउजेंड। तो अभी इसको रिलोड करते हैं, थर्टी फाइव, ठीक है। थर्टी फाइव मैंने कुछ एवरेज मारता, थर्टी सेवन अभी भी चल रहा है, बहुत अच्छा प्रीमियम मूव कर रहा है। बट मेरा जो एग्जिट हुआ होगा, आप देखो थर्टी फाइव के आसपास एग्जिट हुआ है, यानी थर्टी सिक्स थर्टी सेवन चल रहा है। तो पचास हज़ार मेरा इधर बन चुका है वैसे, फिफ्टी एट सिक्सटी थाउजेंड के आसपास चल रहा था और फर्स्ट कॉस्ट के आसपास आ चुका है प्राइस। नीचे से मेरे री ऑर्डर लगे थे, जो मैंने नीचे के ऑर्डर लगाए थे इसमें यहाँ पर लगे और इसको मैंने इधर एग्जिट कर दिया है, ठीक है। तो अपना ये, ये लॉन्ग पोजीशन हमारा इधर थर्टी पर ऑर्डर्स लेके आया, थर्टी का फोर्टी गया था अराउंड, ठीक है। अच्छा कोई वो नहीं है, अपने यहाँ पर मैनेज कर लिया इसको। अभी देखते हैं कोई दूसरा अपना ट्रेड बनता है, कुछ होता है तो बनाएंगे। बीस हज़ार इधर हो गया और साठ हज़ार इधर हो गया, तो बीस और साठ तो ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार के आसपास का अपना फर्स्ट Scalping मूव बन गया। सो गाइस अभी अगर आप देखोगे तो वही प्रीमियम कहाँ आ गया नीचे, तो इसलिए होता है टाइम पे आपको मैनेज करना आना चाहिए, चीज़ें देखनी आनी चाहिए। अगर आपको नहीं आता है तो आप फंस जाओगे, बड़े लॉसेस फेस कर सकते हो मार्केट में, ठीक है। एवरेज, एवरेज तभी किया जाता है जब आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हो अपने ट्रेड में। अगर आपको कॉन्फिडेंट नहीं है तो फिर एवरेज करके फिर आपको लॉस भी फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पर तो अपना कुछ कैपिटल ही पाँच लाख का यूज़ करना है, तो मैंने ढाई से कुछ यहाँ उठाया था, कुछ ढाई से इधर उठाया था, तो वो हो गया, ठीक है। अपन उसमें से कॉस्ट टू कॉस्ट या प्रॉफिट में ही निकल गया समहाउ। और यहाँ पर देखो वही प्रीमियम नीचे, तो स्कैल्प में आपको डिसेंट टारगेट ही बुक करने पड़ते हैं। आप अगर बड़े टारगेट्स की एक्सपेक्टेशन रखोगे ना स्कैल्प में तो बहुत बुरा फंसोगे मार्केट में, बहुत ही बुरा फंस जाओगे। तो यही होता है, छोटे मोटे आपको टारगेट जब मार्केट ईजिली दे रहा है, try to book it and try to cut your loss small, ठीक है। तो यही है, अभी एक ऐसे जोन पर है जहाँ से एक अच्छा खासा अपसाइड भी दिखा सकता है या एक बड़ी कैंडल आके नीचे को भी मार सकता है, गैप भी फिल कर सकता है। कंफ्यूजिंग जोन में सेंटर पे। और टाइम अगर आप देखोगे दस बजे, दस बजे मेरा ट्रेड खत्म हो चुका है, दस बजे मेरा ट्रेड में प्रॉफिट बन चुका है, बीस इधर बना है और फिफ्टी एट इधर बना है, तो मतलब साठ और बीस आवे मतलब एट्टी थाउजेंड के अप्रॉक्स मेरा प्रॉफिट बन चुका है। तो मेरा टारगेट है ट्वेंटी थाउजेंड और एक लाख कुछ बनाना, तो देखेंगे अभी दस बीस हज़ार तीस हज़ार के लिए और कुछ कहीं से बन जाए, ज़ीरोधा में देखता हूँ तो अपना हो जाएगा, आज का टारगेट पूरा हो जाएगा Scalping का। उससे ज़्यादा की एक्सपेक्टेशन रखूँगा, ज़्यादा ग्रीड रखूँगा तो फिर फंस भी सकता हूँ मार्केट में। बाकी जो लोग इस बिग बार के बारे में और अच्छे इन डीप जानना चाहते हैं, इन डीप इसके बारे में काम करना चाहते हैं, इस पर काम करना चाहते हैं, तो वो आप मेरा वेबसाइट या मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं Stock Burner. तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको एक Big Bar Strategy का लिंक है, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। बाकी जो अपन ने रिसेंटली एक अपनी प्राइवेट COMMUNITY लॉन्च किया है, जहाँ पर मेरे जो एनालिसिस होती है हर एक चीज़ टाइम टू टाइम अपडेट मैं वहाँ पर देता रहता हूँ, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिंक दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें डे टू डे मेरे को हर एक चीज़ अपडेट देनी होती है, तो मैं आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इसमें ऑफ फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड ऑफ आप कूपन इसमें अप्लाई कर लीजिएगा और वो लिखेंगे तो आपका आ जाएगा, ठीक है। रिमेंबर, और आप अपन लोग यहाँ पे किसी भी टाइप की कॉल टिप या एडवाइजरी इस टाइप की चीज़ें नहीं है, तो जो लोग ये सोच के टेलीग्राम्स में जुड़ते हैं, ऐसे जुड़ते हैं, तो वो थोड़ा सा इससे दूर रहना, क्योंकि यहाँ पर जो सीरियसली मार्केट में अपनी एनालिसिस को इन्हेंस करना चाहता है, ऑब्जर्व करना चाहता है, है ना, मेरी, मेरी स्टडीज़ पर काम करना चाहता है, मेरी स्टडीज़ को देखना चाहता है, लाइव मार्केट में सीखना चाहता है, तो वो वहाँ पर ज्वाइन कर सकता है। लिंक मैंने दिया हुआ है। फिर गाइज मेरे को यहाँ पर एक बिग बार मिला हुआ है और यहाँ पर मेरे ऑर्डर से पच्चीस के आसपास मिलता है, ठीक है। और नाइन ई एम ए के ऊपर क्लोज जैसी किया, देखो ई कैंडल स्टिक का पावर है वो देखो ना, नाइन ई एम ए के ऊपर जब कैंडल निकली तभी इस पर स्ट्रेंथ आई है, अदरवाइज नहीं आई है। तो ये अभी अपना पी एम निकल सकता है यहाँ से, आप साइड को मूव दे सकता है, है नहीं। आपका निफ्टी बैंक भी निकला हुआ है नीचे से वो करके, निफ्टी फिफ्टी भी निकल रहा है, सेंसेक्स भी निकल रहा है, सेम चीज़ सेंसेक्स सेंसेक्स ने भी की है। तो जब बिग बार आई है नाइन ई एम ए के ऊपर सपोर्ट लेके आई है हर जगह पे, है नहीं, तो वही चीज़ उसी को देखते हुए यहाँ पर प्रीमियम के अंदर भी स्पाइक, अदरवाइज यहाँ से लेकर यहाँ तक का प्रीमियम के अंदर मूव आया है नहीं। ये देखो एक ये मूवमेंट आई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की मूवमेंट आई है, बट प्रीमियम में वो जंप नहीं आया। तो जैसे ही नाइन ई एम ए के ऊपर सपोर्ट कैंडल निकला, सपोर्ट लेके बढ़िया एक बात बनी है, तो कैंडल पे एक <clears throat> मूवमेंट आई हुई है, मीन्स कैंडल पे स्ट्रेंथ दिखी है। तो वो देखते हैं, मैंने ये ऐसे ऑर्डर्स यहाँ पर लगाए हुए हैं, है नहीं। ट्वेंटी फाइव के आसपास मेरे ऑर्डर्स हैं, सत्ताईस चल रहा है, मिलता है नहीं मिलता देखते हैं। वैसे बीस हज़ार का इसमें ऑलरेडी प्रॉफिट है, तो मिल गया तो वेल एंड गुड, बढ़िया है। थोड़ा सा यहाँ तक देखेंगे इसको, है नहीं, नहीं मिला तो फिर ये निकल भी सकता है सीधा। तो इसको तोड़ के नीचे आया था नाइन ई एम ए को इसने, ये मतलब इस ट्रेंड लाइन को वापस इस मतलब यहाँ पर ट्रेंड लाइन क्या एक जोन बना है, जोन को तोड़ के नीचे आया फिर ऊपर चला गया। तो नीचे को इसने ट्रैप तो किया है, है नहीं, नीचे इसने डाउन साइड एक ट्रैप बनाया हुआ है, इसने लो ब्रेक करके ऊपर आया है, ट्रैप तो किया है। देखते हैं प्रीमियम अब भागता है नहीं भागता है। बैंक निफ्टी का भी अगर मैं देखूँ ना, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन टाइप का है, तो इसने एक ब्रेकआउट दिया हुआ है इस ट्रेंड लाइन का, हल्का सा एक पुल बैक मिलना चाहिए। नाइन ई एम ए भी आ रहा है वहाँ पे, अगर आप देखोगे तो यहाँ पर नाइन ई एम ए भी आ रहा है, ये देखना। तो यहाँ तक एक रिजेक्शन की एक्सपेक्टेशन है, पुल बैक दे थोड़ा सा, है ना। कैंडल, कैंडल लो के आसपास देखेंगे कुछ क्या करता है मार्केट, लेट्स सी. बाकी प्रीमियम मेल्टिंग तो बहुत अच्छी हो रही है भाई, प्रीमियम मेल्ट तो हो रहे हैं, है ना। ये यहाँ से गया था सत्तर आपका गया है अस्सी पचासी गया, पचासी से बत्तीस आ गया है, है नहीं। और ये अपना कॉल साइड के जो प्रीमियम थे बहुत अच्छा मेल्ट किया सुबह, ये भी, ये भी आपका नब्बे पचानबे रुपये से सीधे बीस दस बीस के आसपास आ गया है। ये भाग रहा है भाई, ये प्रीमियम भाग रहा है, प्रीमियम भागती। अब हम इसको कैसे लेती ले, तो इसके ऑर्डर्स की चेंजमेंट करती कुछ बहुत तेज़ी से। वही प्रीमियम को ऑब्जर्व किया, नाइन ई एम ए के ऊपर देखो कैसे भाग गया। तो थोड़ा सा ऑर्डर्स ना, ऑर्डर्स मैंने यहाँ लगाए हुए, बट क्या करें आया नहीं अभी तक। बाईस हज़ार चार सौ, पाँच सौ की भी एक बार कॉल को देखता हूँ, ट्रैक करता हूँ क्या कर रही है। चार सौ पचास, चार सौ पचास की कॉल इसको भी ट्रैक करते हैं, ठीक है। ये अभी आपका चल रहा है पंद्रह सोलह उन्नीस, भाई पंद्रह पर तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह पर मिल जाए थोड़ा सा बाहर हो जाएगा। चार सौ पचास की कॉल को देखेंगे तो बीस पे चल रही है, ठीक है। देखते हैं इसका कुछ पुल बैक करने को मिलता है तभी देखेंगे। देखिए पावर ऑफ पोटेंशियल आपको दिखा रहा हूँ भाई, नाइन ई एम ए के ऊपर आया तभी बिग बार बना है, है ना, तभी यहाँ प्रीमियम के अंदर आपको बिग बार दिखा है एंड तभी अपने को एक मूवमेंट दिख आती हुई दिखी है। ओके, बाईस हज़ार चार सौ पचास की कॉल को एक बार पकड़ने की कोशिश करते हैं। तेईस हज़ार चार सौ पचास, twenty three thousand four hundred and fifty call को हम करेंगे पंद्रह के आसपास, अगर मेरे को मिल जाता है <clears throat> उठाता हूँ, लेकिन नहीं मिलेगा ना, ये प्रीमियम नीचे आ ही नहीं रहा है। थर्टी, थर्टी के प्राइस बैंड में उठाएं इसको, ढाई लाख रुपए डालते हैं इसमें, दो सौ सत्तर, ठीक है। बाईस हज़ार चार सौ की कॉल, बाईस हज़ार चार सौ पचास की कॉल, देखते हैं <clears throat> कौन से ऑर्डर मेरे लगते हैं, कहाँ पर लगते हैं। Let's wait and watch. तो थर्टी पे भी है तो ठीक है, ट्वेंटी फाइव पे कुछ ऑर्डर्स हैं, थर्टी पे है, थर्टी वन थर्टी टू चल रहा है। ये है जोन जहाँ पर मेरे को ऑर्डर्स मिल सकते हैं। ये रहा थर्टी का और इसका है पंद्रह का जोन, ठीक है। ये रेजिस्टेंस के आसपास वापस से गया है, ठीक है। दस बीस परसेंट ही बुक करूँगा, ज़्यादा नहीं। अगर मिलता है मिलता है ठीक है, नहीं मिलता है तो देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। नाइन ई एम ए भी है नीचे से। Let's wait and watch and observe what market is going to do with you. वैसे बिग बार के बाद एक कैंडल तो आई है, बढ़िया स्पाइक दे दिया है, तो थोड़ा सा मेरा अगेन एक अपसाइड स्पाइक का एक्सपेक्टेशन है, दे देता है तो well and good. Bank Nifty क्योंकि निकला है, बैंक निफ्टी सही जगह से निकला है, सेंसेक्स आपका निकला है सही जगह से निकला है। ऐसे कि वापस से अपने रेजिस्टेंस पर आ गए ना, दिक्कत ये है। सोलह पंद्रह, पंद्रह पैंतालीस, आई थिंक निफ्टी में मेरे को मिल जाएगा। ओके, चौबीस छब्बीस इधर मिल रहा है, कुछ खास जैसा वो नहीं आ रहा मेरे को। प्रीमियम के अंदर स्पाइक मिल जाए ऐसा कुछ लग नहीं रहा। ऊपर जाओ ऊपर जाओ, पहले ओटीएम को पकड़ के निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि ओटीएम का जो प्रीमियम है वो नहीं दे रहा है कुछ। फोर्टी फिफ्टी फाइव सिक्सटी कुछ ऐसा मिल रहा है, बढ़िया है। फिफ्टी नाइन सिक्सटी, ओके, अच्छा रिजेक्शन आया है, अच्छा रिजेक्शन आया है। Fifty three seventy five, very good, eighty आप देखोगे seventy seven eighty seven seventy nine, तो ठीक है, आप अपना एग्जिट करना चालू। दस परसेंट इधर बुक, ठीक है, और बत्तीस तैंतीस चला गया है।
सेवेंटी फाइव इधर को कुछ वो करते हैं। ये क्या कर रहा है, ये दूसरा वाला प्रीमियम अपना निकला नहीं है अभी। Nineteen eighteen sixteen fourteen seven eight, premiums नीचे आ रहे हैं। थर्टी आ गया, ऊपर आ गया, चलो फिफ्टी सेवन जाओ ऊपर जाओ, फिफ्टी सेवन के आसपास हमें कुछ दे दो। सिक्सटी थाउजेंड बन रहा है वैसे, कैंडल तो अच्छी आ रही है, ऊपर को जाना चाहिए। तीस इकतीस बत्तीस अगर मार देता है, नहीं मार रहा है, नहीं मार, रिजेक्शन दे रहा है यार, दिमाग खराब बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। ठीक है, तो ये है रिजेक्शन दे रहा है, तो इसको निकाल देते हैं। वैसे मेरे को निकालने में मेरे को सही लग रहा है। कॉस्ट टू कॉस्ट भी आया है, क्या पता ऊपर को दे दे एक स्पाइक। थर्टी जाओ ना ऊपर जाओ, पता नहीं क्या कर रहा है। थर्टी पॉइंट फाइव कुछ गया है, फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री के आसपास चल रहा है। निकाल ही देता हूँ क्योंकि मेरे को इसके प्रीमियम में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। ठीक है, प्रीमियम में not not getting confidence in premium, तो अपन इसको बीस तेईस, नहीं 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 गलत, सत्ताईस, सेवेंटी फोर सेवेंटी सिक्स के आसपास चल रहा है। तो अपना टाइम है सिक्सटी थ्री, फिर से सिक्सटी थ्री सिक्सटी फाइव चल रहा है। चलो टाइम टू एग्जिट। ठीक है, एग्जिट कर दी क्वांटिटी। कितने पे एग्जिट हुआ है, fifty thousand. Cost to cost से एग्जिट हुआ, कोई नहीं, नीचे से कुछ ऑर्डर्स थे तो उसने मेरे को वही एवरेज कर दिया, दो लाख ढाई लाख के ऊपर, ढाई लाख के नीचे, तो ऑलमोस्ट फाइव लाख का कुछ क्वांटिटीज़ थी। यहाँ पर मैंने प्लान किया था जो, उसको मैंने एग्जिट कर दिया क्योंकि प्रीमियम नीचे मेल्ट हो रहा है, दिक्कत वहीं पे, प्रीमियम नीचे आ रहा है। तो अपना जो ऑलमोस्ट जो प्रॉफिट है वो हो चुका पचास हज़ार इधर। ठीक है, अपना यहाँ पर पोजीशंस को करते हैं। ऑर्डर्स पे जाके अगर कॉन्टैक्ट नोट को चेक करेंगे तो हमारा चार हज़ार के आसपास का चार्जेस टोटल पड़े हुए हैं। ठीक है, तो पोजीशन फिफ्टी थाउजेंड इधर है और अपना जो धन पे है वो कितना बना हुआ था सुबह से, फिफ्टी एट थाउजेंड। तो ऑलमोस्ट अपना लाख रुपए के ऊपर का प्रॉफिट हो चुका है फ़िलहाल। तो मुझे जहाँ तक लग रहा है कि अब मेरा हो गया, तो ट्रेड साथ चले नहीं है, मतलब ट्रेड वो नहीं, वैसा नहीं चला जैसा चलना चाहिए। और मार्केट मेरे को ऐसा दिख भी नहीं रहा है कि जैसा <clears throat> प्रीमियम के अंदर मूवमेंट आ जाए, कुछ स्पाइक आ जाए, कुछ मिल जाए प्रीमियम से, वैसा मेरे को दिख भी नहीं रहा, क्योंकि कैंडल बढ़ बन रही है तुरंत और तुरंत कैंडल नीचे आ जा रही है। अगर आप देखोगे तो बढ़िया स्पाइक कैंडल्स के अंदर आता है, लेकिन प्रीमियम पूरे के पूरे मैट हो जा रहे हैं। तो market is not good फॉर ट्रेडिंग टुडे, क्योंकि प्रीमियम से समझ में आया था कि एग्जैक्टली हो गया रहा है। एक कैंडल जा रही है फिर पूरा प्रीमियम तोड़ दे रही है, एक कैंडल का ही गेम चल रहा है। एक कैंडल में आपने बाय एंट्री की, की स्पाइक में घुसे, प्रॉफिट बनाए, निकल गए, ठीक है, नहीं निकले मार्केट में फंस जाओगे। स्टिल फिर भी अपना सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड एक टाइम पर चल रहा था, बट अपन फिफ्टी थाउजेंड में बुक किए और टाइम से सही काटा उसको, वो अभी चौबीस पच्चीस वापस से प्रीमियम आ चुका है। तो प्रीमियम को ऑब्जर्व करना Scalping में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। और बीच में अगर जैसे अगर मैं, मैं इसमें पाँच लाख से ट्रेड डाल रहा हूँ और नीच-, मैं नीचे उसको एवरेज करने के लिए मेरे पास, मेरे को, मेरे पास कैपिटल पाँच लाख है ट्रेड में एंटर करने के लिए, कोई भी ट्रेड को लेने के लिए, तो मैं उसको मैं पाँच नहीं डालूंगा, मैं पहले कुछ क्वांटिटीज़ ऊपर डालूंगा। जैसे मैंने तीस पर डाली ढाई, दो ढाई लाख से क्वांटिटी, फिर मैंने पच्चीस पर डाली, तो मेरा टोटल इन टोटल पाँच लाख यूज हुआ है। लेकिन मैंने एवरेज करके मेरा प्राइस में बीच में ले गया। ऊपर अगर मेरे को यहाँ पे एंट्री मिलती और यहीं से निकल जाता तब भी मेरा प्रॉफिट बन जाता, नहीं मिली प्राइस नीचे आया तब भी मेरे को कहीं ना कहीं कॉस्ट टू कॉस्ट निकाला या मेरे लॉस को मैनेज करके उसने ट्रेड ने मेरे को प्रॉफिट में ही रखा है। तो एवरेजिंग ऐसे मार्केट में काम आती है जहाँ पर आपको किसी एक रेंज में मार्केट ज़्यादा घूम रहा हो, कहीं प्राइस बैंड के बीच में ज़्यादा मार्केट घूम रहा हो, वहाँ पर एवरेजिंग काम आती है। लेकिन जहाँ पर वॉलेटिलिटी होती है भयंकर, वहाँ पर एवरेजिंग बिल्कुल काम नहीं आती, क्योंकि वहाँ पर आप, अ, बड़े बड़े प्रीमियम्स के अंदर वॉलेटाइल मूव आते हैं, वहाँ पर एवरेज करके कोई फ़ायदा ही नहीं होता, एवरेज करके आप डबल लॉस में चले जाते हो, ठीक है। तो अभी रेंज में ठीक है, फॉर नाउ मेरा प्रॉफिट हो चुका है, पचास हज़ार इधर है और अट्ठावन हज़ार इधर है, तो टोटल एक लाख रुपये मेरा बन चुका है। एक, एक से ऊपर ही बनता आज भी, लेकिन बट फिर भी मैंने, मैं इतने में मेरे को ज़्यादा ग्रीड करना नहीं है, ज़्यादा मैं एक्सपेक्टेशन रखता नहीं, लाख रुपए का बनाना है, बन गया है फॉर टुडे, अपना ट्रेड हो चुका है। अब मैं ज़्यादा करूँगा नहीं क्योंकि मेरे को कुछ प्रीमियम के अंदर दिख नहीं रहा है आज। दस ग्यारह प्रीमियम तुरंत आ जाते हैं, मेल्ट बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रहे हैं, मेल्टिंग का गेम ज़्यादा चल रहा है मार्केट के अंदर, ठीक है। तो अपन कुछ करेंगे नहीं, बाकी आ, जो भी है आपको इसका जो मेरा एंड ऑफ द डे जो पीनल रहेगा उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे, सेंसिबल में मिल जाता है, और धन का मैं नीचे डाल दूंगा। ओके, आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपको चीज़ें सीखने को मिली होंगी। तो Scalping है, सो बेसिकली मैं सिर्फ स्कैल्प ही करता हूँ। कभी भी मेरे को, कभी कभी मेरे को कॉस्ट टू कॉस्ट पर काट के भागना पड़ता है, कभी कभी मेरे को एक परसेंट दो परसेंट पे भी भागना पड़ता है। Scalping इज़ ऑल अबाउट आप एक परसेंट से लेकर हज़ार परसेंट कहीं तक भी बुक कर सकते हो, डिपेंड करता है आपकी एक्यूरेसी पे, आपकी टाइमिंग पे, आपका टाइम ऑफ ट्रेड पे, है ना, आपके एग्जीक्यूशन पे, आपकी पोजीशन साइजिंग पे, आप क्या कैसे पोजीशंस को मैनेज करो। आज मैंने बेसिकली एवरेजिंग की है। धन पे मैंने आई थिंक दो ट्रेड लिए, धन पे मैंने एवरेज नहीं किया। फर्स्ट ट्रेड में मैंने जो एंट्री बनाई थी वहाँ पर एवरेजिंग नहीं था, वहाँ पर मैंने ट्रेड लिया, प्रीमियम नीचे आ रहा था, मैंने कुछ प्रॉफिट में काट के निकाल लिया। फिर मैंने नीचे से जो ऑर्डर्स लगाए थे एक पॉइंट पर, वहाँ पर मेरे पास जब ऑर्डर्स लगे तो वहाँ पर मेरे को एक Scalping मूव मिल गया, ठीक है। तो वहीं जो ज़ीरोधा है, ज़ीरोधा में मैं जो भी ट्रेड किए एवरेज किया था, क्योंकि मेरा अगर मैं 5 लाख से किसी भी ट्रेड में कैपिटल डाल रहा हूँ, मुझे 5 लाख रुपए यूज़ करना है, तो मुझे एक ही बार में 5 लाख नहीं डालूंगा। मुझे पता है कि प्रीमियम ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करेगा तो मेरी कहीं ना कहीं साइकोलॉजी बिगड़ेगी या मैं वहाँ पे लॉसेस फेस कर सकता हूँ या बड़ा लॉस भी हो सकता है। तो उसको मिनिमाइज़ करने के लिए, कम करने के लिए, मेरे को पता है कि मार्केट रेंज में है, प्रीमियम्स उतने वॉलेटाइल है नहीं, तो इसीलिए वहाँ पर एवरेज कर रहा हूँ। तो एवरेज डेली डेली नहीं किया जाता, आप कभी कभी कर सकते हो, but market is when market is too volatile, वहाँ पर एवरेजिंग करना बहुत बड़ा रिस्की होता है। लेकिन जब मार्केट एक रेंज में है, प्रीमियम्स उतने ज़्यादा शार्प मूवमेंट दे नहीं रहे, बट प्रीमियम मेल्ट भी काफ़ी ज़्यादा हो रहे, तो वहाँ पर कभी-कभी आप एवरेजिंग करके अपने थोड़ा सा जो लॉसेस है उसको मिनिमाइज़ करके आप अपने आप को कॉस्ट टू कॉस्ट या प्रॉफिट में निकाल सकते हो। बट स्टिल एवरेजिंग मैंने जहाँ जहाँ पर भी की, कुछ ना कुछ मैं प्रॉफिट में निकला ही हूँ। ओके, 5 लाख का मैंने कैपिटल यूज़ किया, धन ज़ीरोधा मेरा 50,000 का प्रॉफिट है, तो मेरे लिए ओवरऑल मेरे कैपिटल डिप्लॉयड का आप ये मान लो सिर्फ 10% है, है ना। और वहीं धन पे जो कैपिटल यूज़ किया उसका परसेंटेज वाइज आप नीचे मैंने लिंक दिया, चेक कर लेना कितना परसेंटेज का रिटर्न रहा होगा, ठीक है। बाकी यही था आज का वीडियो। जो लोग को सीखना है, मेरे STOCKBURNER डॉट इन मेरी वेबसाइट दी है और मेरा जो Big Bar Strategy है उसका भी मैंने लिंक दिया हुआ है। अब बिग बार मैंने आपको दोनों आइडेंटिफाई करी, वो वही चीज़ें मार्केट इस रेंज बाउंड मार्केट है, प्रीमियम के अंदर अपने को जब बिग बार मिली तभी अपने को मूवमेंट मिला। कहाँ पर क्या कौन सा बिग बार सही है गलत है वो भी मैं आपको इस सीरीज़ में बताते रहता हूँ। तो मिलता हूँ आपको एक और ऐसी लर्निंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।